ये देखिए, ये काफ़ी ख़तरनाक लुक है मेरे भाई, यानी कि हॉरर फिल्म की अगर शूटिंग की जाए ना तो mind blowing, oh my god. मुझे तो काफ़ी ये जगह पसंद आया बहुत ज़्यादा। वैसे मैं आपको बताऊं कि अंदर गार्ड साहब घुमा रहे हैं ना, काफ़ी मुझे अच्छा लगा। तो देखते हैं, ये सीढ़ी है, उस ज़माने का सीढ़ी जो है ना ऊपर जाने का ये सीढ़ी है। आप लोग अगर साथ में नहीं आते तो एक तो घूम भी आदमी नहीं सकता था इतना, हाँ इतना घूमना पॉसिबल ही नहीं था। यही वो राजा हैं जिनका hathua palace है, hathua का पुराना किला है, यहाँ पे इनका स्टैचू बना करके लगाया गया है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये तोप है जो कि डमी है और खूबसूरती के लिए इसे यहाँ पे लगाया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि खूबसूरती के लिए यहाँ पे हाथी लगाई गई है जो कि कचकाड़े की है, और यहाँ पे इस ये, ये किला है और इसी के खूबसूरती के लिए यहाँ पे सजा करके बजा करके यहाँ पे रखा गया है। हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, अभी हम hathua आए हैं और hathua में पुरानी किला का जो है नज़ारा बहुत कुछ बदल चुका है। यहाँ पे पुराना से अब नया जो है वो मॉडिफाई कर दिया गया है, पुरानी किला को नया किला के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया है। और आज हम यहाँ का नज़ारा आपको दिखाने वाले हैं। और आप पीछे जो देख रहे हैं ना, यहाँ पे हाथी खड़ी हुई है, ये मॉडिफिकेशन किया गया है, उसका नज़ारा है और बहुत कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम अंदर हैं और बाहर से आपका फुल मुआयना कराएंगे, फुल नज़ारा दिखाएंगे। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे ना तो वीडियो को लाइक करके कमेंट्स करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे ज़रूर प्रेस कर दें। ये है hathua के पुराने किला का नज़ारा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हाथी बनी हुई है, बनाया गया है। और ये जो है ना, मेरे ख्याल से ये कचकाड़े का है, ठीक है, प्लास्टिक का है। और यहाँ पे हम आपको दिखा दें कि एक हाथी और खड़ी की गई है जो कि यहाँ पे है। और पीछे में एक छोटा सा तालाब आपको नज़र आ जाएगा जो कि मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ, ठीक है। रात में भी काफ़ी खूबसूरत यहाँ का नज़ारा होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये सब जो है वो फूल पौधे वगैरह लगाए गए हैं, बीच में भी फूल पौधे वगैरह लगाए गए हैं। और साथ में जो ये है ना, ये hathua palace के राजा हैं जिनका यहाँ पे स्टैचू लगी हुई है, यानी कि जो मेन hathua का जो पुरानी किला उसके ठीक सामने यहाँ पे इनको बैठाया गया है। और अंदर चलते हैं, देखते हैं अंदर क्या क्या मिलने वाला है, नज़र आने वाला है। यहाँ पे फाउंटेन वगैरह का भी उपाय किया गया है, यानी कि रात वगैरह में जो है ना फाउंटेन चालू करने का सुविधा है। अब देखिए, रात में तो मैं आया नहीं है अभी। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये पानी है और फाउंटेन वगैरह है, आप देख सकते हैं चारों तरफ काफ़ी खूबसूरत नज़ारा यहाँ पे और किला है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं तोप रखी गई है, ये डमी तोप है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, शो के लिए रखा गया है। और ये जो है ना ऊपर में जो लुक दिया गया है, अभी जो पुरानी किला का नए किले में कन्वर्ट किया गया है उसका आप यहाँ पे लुक देख सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है। और ये बड़ा सा गेट आपको मिल जाता है सामने और एंट्री करने के लिए। और इधर भी आप देख सकते हैं वहाँ पे डमी जो तोप रखी गई है। तो अंदर चलते हैं, देखते हैं। यहाँ पे गार्ड साहब हैं, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप देखिए ऊपर में, ठीक है, ये सब मतलब कि जब राजा आते होंगे तो यहाँ पे जो है वो सिपाही वगैरह बैठते होंगे, देखते होंगे अपना जो भी था वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। चारों तरफ जो है काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है, ऊपर सीलिंग भी देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऊपर में अभी भी लोग जाता है क्या?
पतला सीढ़ी है, बहुत दूर जाना तो जाइए तो बहुत दूर।
हाँ, तो यहाँ पे ऊपर में भी बहुत सीढ़ी जो है ना पतला है ऊपर जाने के लिए, लेकिन अभी पॉसिबल नहीं है जाना। यहाँ पे आप सभी को दिखा दें कि यहाँ पे जो यहाँ के देख रेख करने वाले लोग हैं वो यहाँ पे रहते हैं, उनका रहने का बैठने का व्यवस्था किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम अंदर चलते हैं और दिखाते हैं। यहाँ पे पहले तो इससे ख़राब हालत में था, बहुत ज़्यादा खस्ता हालत में थी। मैं यहाँ पे बताऊँ आपको कि पहले इसमें जंगली जानवर वगैरह रहते थे। बहुत पहले मैं आया था तो यहाँ पे सांप वगैरह घूम रहा था, सब घूम इधर उधर जो भी थे, बिच्छू और भी बहुत सारी चीज़ें थी मैं देखा था। लेकिन अभी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा जो है ना वो चेंज हो चुका है hathua ka kila. आप यहाँ पे देख सकते हैं बागबानी हो रही है।
रोड घूम कर चले, जैसे कीड़ा फतिंगा निकलता है।
हाँ हाँ, तो यहाँ पे गार्ड साहब जो है ना बोल रहे हैं कि दूर नहीं जाना है, बस इधर जो है आप फ्रंट का लोकेशन वगैरह दिखा सकते हैं। तो अच्छा भी है ना, सेफ्टी के एतबार से ठीक है। आप यहाँ पे घूमने आ सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा परमिशन लेना पड़ेगा आपको। तो ये जो है ना hathua kila है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अंदर भी लेके चलते हैं, काफ़ी मज़ा आने वाला है, ठीक है। ये बाउंड्री हो चुकी है, पहले भी ये बाउंड्री थी शायद, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। और कुछ लोग भी आए हुए हैं जो कि घूमने के नज़रिए से आए हुए हैं। और ये जो है ना एंट्रेंस उधर से भी है और इधर से भी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे पहले मैं आपको दिखा दूँ जो पुरानी किला है उसका, यहाँ पे हम अंदर देखिए बिस्कोपड़ा जो है ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। काफ़ी ख़तरनाक, इससे मुझे काफ़ी डर लगता है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है वो एक तरह का रूम ही है। और इसका जो है ना आप यहाँ पे देख सकते हैं समथिंग यहाँ तीस इंच का जो है ना वो वाल है, ठीक है। ऊपर में ये खंडहर हो चुका है, टूट चुका है, ठीक है। और यहाँ पे और ये रहा हमारे hathua palace के अंदर का नज़ारा। ये तो आप देख सकते हैं जर्जर प्लेस है, ठीक है, और थोड़ा सा मॉडिफाई किया जा रहा है, इसको चेंज किया जा रहा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं सारा चीज़ पुराना है। और ये जो ईंट देख रहे हैं ना आप, ये ईंट जो देख रहे हैं ना, काफ़ी छोटा छोटा है ईंट। और आप इसका देखिए ना, काफ़ी अच्छे तरीके से इसको सजाया भी गया है, बनाया गया है, देख रहे हैं ना। अभी तो ये ढलैया चल रहा है, लेकिन ये ईंट जो है ना वो आप देख सकते हैं पतले पतले से ईंट है। क्या पता इसे क्या क्या कहा जाता है, मुझे तो डिटेल्स पता भी नहीं है। और यहाँ पे अंदर देखिए, सबसे अच्छी बात ये मुझे देखने को मिल रही है कि आप यहाँ पे देखिए ऊपर में, ठीक है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसका जो आ, वाल है तीस इंच का है ना,
पैंतीस इंच, चालीस इंच, साठ इंच, पचास पचास इंच, साठ इंच।
पैंतीस इंच चालीस इंच का भी कहीं कहीं है, और पचास इंच का तो अधिकतर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और ये अंदर है, आप यहाँ पे देखिए कुछ स्टाफ लोग काम वगैरह कर रहे हैं, जो कि मजदूरा वगैरह आप कह सकते हैं। अच्छा अंकल एक बात बताइए, ये क्या है?
ये इन लोग का लक्ष्मीनिया ही आ रहा है।
लक्ष्मीनिया इनार।
हाँ, इस एक तो दो तो इसमें है, दो तो इसमें है, तो इसमें अंदर कोई नहीं जाता है।
अच्छा अच्छा, इसमें तो आदमी जा सकता है।
नहीं, अंदर नहीं, बाहर तो देखिए।
अच्छा, यहाँ पे लक्ष्मीनिया इनार दो उधर है और दो इधर है, ठीक है।
हाँ,
और ये आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम चलते हैं, हमारे साथ गार्ड साहब बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं। ये तो पहले अलाउ है नहीं घूमना, लेकिन फिर भी बेचारे हमको बोले हैं तो काफ़ी।
निशान पेपर गए इसलिए सर।
आप यहाँ पे देखिए ये सब जर्जर स्थिति में है। क्या पता आज जो व्लॉग बन रही है वो काफ़ी अच्छी होगी, क्योंकि ये जो ये लक्ष्मीनिया इनार है, इसमें दो है और दो इसमें है, ठीक है। यहाँ अलाउ नहीं है जाना, ना इसमें आप जा सकते हैं ना इसमें जा सकते हैं। और आपका ना शुभ नाम क्या होगा?
हमारा मिथिलेश लाल श्रीवास्तव।
हाँ, ये हमारे गार्ड साहब हैं जो कि यहाँ पे देख रेख करते हैं, और इनका नाम जो है मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी जो है ना ये रनिंग पीरियड में चल रहा है, काम वाम हो रहा है। और पीछे से हम लोग निकल गए तो ये देखिए आप बागी बागबानी वगैरह हो रही है। और
तो चारों बगल से जमुना है आपको,
चारों तरफ से जमुना नदी, यानी कि पहले अक्सर देखने को मिलता था कि पहले अक्सर देखने को मिलता था जहाँ किला वगैरह होता था ना, तो चारों तरफ पानी का तालाब बना दिया जाता था और कोई चढ़ाई नहीं करे।
कोई ना चढ़ाई नहीं करे।
और यहाँ पे हम बैक कैमरे से आपको दिखा रहे हैं, ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये जो है ना किला का एक और आ, मतलब कि जगह है जो कि मुझे नहीं समझ। अंकल ये क्या है?
ये सात आंगन का मकान है, दो आंगन तो घूम लिए,
ये सात आंगन का मकान है। अच्छा, दो आंगन हम लोग घूम लिए। ये पूरा प्लेस में ना सात आंगन का मकान है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
सत्रह एकड़
और टोटल जो है सत्रह एकड़ में ये फैली हुई है। ये किला जो है सत्रह एकड़ में है, सात आंगन का मकान है, यानी कि कह सकते हैं कि सात आंगन का ये घर होगा। यहाँ पे पे सिपाही लोग के रहने के लिए ये जगह है, घर है, जहाँ पे सिपाही लोग रहते थे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी दूर तक फैली हुई है। और इसमें ही ये जो है सात आंगन का जो है मकान, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे गार्ड साहब हम लोग को अंदर लेके चल रहे हैं, तो हम लोग यहाँ पे चल रहे हैं, देखते हैं कहाँ कहाँ वो घुमाते हैं। काफ़ी अच्छे इंसान हैं। और ये सब देखिए जंगल वगैरह है, तो शायद इसके बाद हम लोग को फिर से पॉसिबल हो या ना हो मिलना, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं चारों चीज़, ठीक है। और ओ तरीके ये सब पूरा खंडहर में तब्दील हो चुका है। आप लोग यहाँ पे देखिए, ये तो जाने का रास्ता है, वो सब अंदर है क्योंकि अलाउ है नहीं, तो आप लोग यहाँ पे बाहर बाहर ही घूम सकते हैं। हमारे जो गार्ड साहब है ना वो घुमा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए वो काफ़ी खूबसूरत लग रहा, यानी कि अगर हॉरर फिल्म की बात की जाए तो यहाँ पे आप हॉरर फिल्म की शूटिंग कर सकते हैं। और ये देखिए, ये ये ऊपर में थोड़ा सा जूम करके दिखा दें, ये रूम वगैरह है, आप देख सकते हैं, सैतिर कड़ी लगी हुई है, ठीक है। और यहाँ पे ओ my God, काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है, बहुत खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का, ठीक है। हमारे गार्ड सब काफ़ी तेज़ चल रहे हैं। देखिए यहाँ पे सांप बिच्छू का तो डर बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा सांप बिच्छू का भी डर है यहाँ पे, देख सकते हैं ना आप, बहुत खंडहर में तब्दील हो चुका है ये चारों तरफ, ठीक है। ये आप देखिए, ठीक है, ये जो है ना, ओ my God, ये सब आप देखिए, ये सब तो नज़ारा आप लोग को देखने को भी नहीं मिला होगा, लेकिन काफ़ी अच्छा है कि गार्ड साहब जो है ना हम लोग को घुमा रहे हैं। यहाँ पे सात आंगन का मकान जो है वो हम लोग घूम चुके हैं, और यहाँ भी एक मकान है, आप देख सकते हैं। सारा घूमना आ?
हो गया आपका दो उधर एक वो एक चार और पाँच।
अच्छा, पांच आंगन का मकान हम लोग घूम चुके हैं। अच्छा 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 अच्छा, ये पांच होगा। ये देखिए, ये काफ़ी खतरनाक लुक है मेरे भाई, यानी कि हॉरर फिल्म की अगर शूटिंग की जाए ना तो mind blowing. Oh my god, मुझे तो काफ़ी ये जगह पसंद आया बहुत ज़्यादा। Oh my god, oh my god, काफ़ी अच्छा। वैसे मैं आपको बताऊं कि अंदर गार्ड साहब घुमा रहे हैं ना, काफ़ी मुझे अच्छा लगा, अंदर घुमा रहे हैं। ये देखिए, ये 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 वाल है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं ऊपर में, हाँ आंगन है, गार्ड साहब जो है वो बुला रहे हैं, तो देखते हैं। ये सीढ़ी है, उस ज़माने का सीढ़ी जो है ना ऊपर जाने का ये सीढ़ी है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ओ my God, यानी आ, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर सकता कि इतना खूबसूरत भी उस समय में महल हुआ करती थी। आज तो कुछ बन ही नहीं रहा पहले के हिसाब से, आज कुछ नहीं बनना मेरे दोस्त, मतलब कि अमेजिंग। और आप कुल कह सकते हैं कि ये सब है ना, ये सब नज़ारा है ना, नहीं मिलने वाला है। ये आंगन है, ठीक है, ये भी एक आंगन है, ऑलरेडी आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सब आंगन है। आपको मैं फ्रंट से दिखा दूं, नहीं बहुत अच्छा काम किए हैं आप, अगर साथ में नहीं आते तो एक तो घूम भी आदमी नहीं सकता था इतना, हाँ इतना घूमना पॉसिबल ही नहीं था।
ना तो नहीं घूम सकते
वाह, मतलब कि क्या कहें हम कि इतना खूबसूरत नज़ारा।
ना, घुमाते फिराते हैं हम लोग को कुछ बख्शिश मिल जाता है तो।
हाँ नहीं हम लोग खुद पता है हम लोग को। ये आप लोग देख सकते हैं ये, ठीक है, ये सब जंगल झाड़ है चारों तरफ।
चलिए निकल जाइए, डर लगता है इससे। हाँ
तो ये अब बस ये पांच आंगन का, और भी उधर घुमा रहे हैं
छोड़ दीजिए ये हिंदुस्तान ना बता रहे हैं, आइए। ये तो ये हो गया, एक ये हो गया, हाँ दो उधर इधर चार हो गया, और दो उधर दिखाए छः हो गया, एक आंगन इधर आइए।
जी। हाँ हाँ हाँ, तो ये एक ये हो गया और एक उधर है। हम्म गार्ड साहब बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं, मतलब कि पहले तो इन्होंने मना किया, लेकिन अभी मैंने बताया कि मैं एक व्लॉगर हूँ, तो इन्होंने मुझे बताया तो, और देखते हैं, ठीक है।
छोड़ दिए लड़की है, जानते हैं हिंदुस्तान पेपर का चलता था, इसलिए छोड़ दिया।
ये भी देखिए, ये तो बाद में बनी हुई है ना,
हाँ ना पहले का रिपेयरिंग हुआ है।
अच्छा रिपेयरिंग हुआ है।
ये भी वहाँ एक आंगन है, देखिए उस, उस पर पाँच ही नहीं, तो पूरा बाजू में है वो आंगन।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये व्लॉग काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके कमेंट्स करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें।
ताला बंद होगा।